नमस्कार दोस्तों, मैं योगेश मिश्रा आप सभी का हार्दिक स्वागत करता हूं Yogesh E-learning YouTube channel पर। बात करेंगे नवोदय विद्यालय से जारी किए गए दो अलग अलग विज्ञापन की, जिसमें शैक्षणिक पद यानी कि टीचिंग पोस्ट और गैर शैक्षणिक पद यानी कि नॉन टीचिंग पोस्ट, दोनों ही तरह की अलग अलग वैकेंसीज इसमें अलग अलग विज्ञापन के अंदर देखने को मिलती हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं और डिटेल में चीज़ों को कवर कर लेते हैं। उसके पहले जो भी अभ्यर्थी चैनल पर नए हैं वो सब्सक्राइब कर सकते हैं इसी प्रकार की इंफॉर्मेशनल वीडियो देखने के लिए। देखिए, सबसे पहले हम बात करेंगे नॉन टीचिंग पोस्ट के लिए, तो इसका भी विज्ञापन कल ही जारी किया गया है। कल दो विज्ञापन नवोदय विद्यालय समिति ने जारी किए हैं अलग अलग यहाँ पर वैकेंसीज के रिगार्डिंग। ये जो विज्ञापन है ये आपको उत्तर प्रदेश से देखने को मिलता है, गौतम बुद्ध नगर से, और यहीं पर मतलब इनका जो है हेडक्वार्टर है यू पी का, तो यहीं से ये विज्ञापन देखने को मिलता है, जिसमें इतने प्रकार के जो पद हैं ये इंक्लूड हैं। अभी हम इनके बारे में बात करेंगे कि कौन से पदों के सापेक्ष कितने नंबर ऑफ वैकेंसीज हैं, तो उसके लिए आप टेंशन न लीजिए। और ये जो कंप्लीट विज्ञापन है ये आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा, चाहे ये विज्ञापन हो या फिर टीचिंग वाला हो, दोनों विज्ञापन आपको मिल जाएंगे। सबसे पहले बात करेंगे फीमेल स्टाफ नर्स के लिए, तो यहाँ पर कुल मिलाकर एक सौ इक्कीस पदों पर यह भर्ती है। इसी प्रकार असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर जिसे ए एस ओ बोला जाता है, इसके लिए पाँच पद हैं। और जो है ऑडिट असिस्टेंट ग्रुप बी की ये पोस्ट है, इसके लिए बारह पद हैं। जूनियर ट्रांसलेटर ऑफिसर, ये भी ग्रुप बी की पोस्ट है, चार पद है। लीगल अटेंडेंट की एक पद है, स्टेनोग्राफर के तेईस पद हैं। और यहाँ पर कैटरिंग सुपरवाइजर ग्रुप सी की भर्ती है, अठहत्तर पोस्ट है। जूनियर सेक्रेटेरिएट असिस्टेंट, तो इस प्रकार से ये आपको तीन सौ साठ तीन सौ साठ पद इसके लिए और एक सौ अट्ठाईस पद यहाँ पर इसके लिए, लैब अटेंडेंट के लिए एक सौ इकसठ पद, और इसी प्रकार से ये भर्तियाँ आपको देखने को मिल जाती हैं। एम टी एस के लिए उन्नीस पदों पर ये भर्ती है। दोस्तों, इन विज्ञापनों को लेकर के मैं आपको बता दूं कि जैसे बाकी के डिपार्टमेंट में पहले शॉर्ट नोटिस आती है उसी प्रकार से ये है, लेकिन ये डिटेल विज्ञापन है और अभी इसमें अप्लाई ऑनलाइन की डेट को लेकर के यहाँ पर मेंशन नहीं किया गया है। योग्यता और सैलरी की बात करें तो देखिए, जैसे फीमेल स्टाफ नर्स की ये पोस्ट है, ग्रुप बी की ये पोस्ट होती है, इसके लिए जो यहाँ पर बेसिक पे है ये चौवालीस हज़ार नौ सौ होता है। हालांकि इसके ऊपर टी ए डी ए वगैरह भी मिलता है। अपर एज लिमिट इसमें थर्टी फाइव ईयर्स है। और एसेंशियल क्वालिफिकेशन की बात करें तो यहाँ पर regular course in B S C nursing, nursing से बी एस सी होनी चाहिए या फिर बी एस सी ऑनर्स, तो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। और यहाँ पर कुछ योग्यता डिजायरेबल भी हैं जो कि यहाँ पर ज़रूरी नहीं है, अगर हैं तो अच्छी बात है। जैसे कि हिंदी और इंग्लिश में आपको अच्छे से यहाँ पर बोलना वगैरह आना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर असिस्टेंट सेक्शन ऑफिसर के लिए यहाँ पर बैचलर डिग्री और तीन साल का एक्सपीरियंस, तो ये सारी चीज़ें हैं योग्यता को लेकर के, वो आप देख लीजिए। बढ़ते हैं दूसरे विज्ञापन पर जो कि टीचिंग पोस्ट के लिए है।
और इसमें अगर हम बात करें तो ये भी विज्ञापन पंद्रह मार्च को ही जारी किया गया है, जिसमें P G T principal, vice principal के इस प्रकार से ये पद आपको देखने को मिल जाते हैं। काफ़ी अच्छी वैकेंसीज है। और इसके बाद अभी एक और विज्ञापन आने वाला है, एक नहीं बल्कि दो विज्ञापन और आएंगे। कौन से वो अभी मैं आपको बताऊंगा। देखिए दो, दोस्तों, इसमें क्या है क्या, जैसे कि ये पीजीटी की पोस्ट है तो ये जो वैकेंसीज है ये है जो है एलडीसीई के लिए है ना। एलडीसीई एग्जाम से इन वैकेंसीज को भरा जाएगा, जिसका मतलब होता है लिमिटेड डिपार्टमेंटल कॉम्पिटिटिव एग्जाम। अब इसका देखिए मतलब क्या है, जैसे यहाँ पर पीजीटी की भर्ती है तो पीजीटी की भर्ती के लिए वही आवेदन करेंगे जो ऑलरेडी टीजीटी टीचर है, यानी कि ये पद जो सारे के सारे हैं ये पद जो है ये भरे जाएंगे प्रमोशन से। बात ऐसी है। तो फिर क्या इसमें फ्रेश कैंडिडेट आवेदन नहीं कर पाएंगे? जी बिल्कुल, इसमें फ्रेश कैंडिडेट आवेदन नहीं कर पाएंगे। लेकिन फ्रेश कैंडिडेट के लिए भी एक अच्छी खुशखबरी ये है कि देखिए, जब भी ये वैकेंसीज आती हैं एलडीसीई की तो इसके जस्ट बाद आपको यहाँ पर जो है फ्रेशर के लिए भी इन सभी पदों पर वैकेंसीज देखने को मिलती हैं। तो उम्मीद ये है कि अप्रैल के फर्स्ट वीक तक वो वैकेंसीज भी आ जाएंगी। ठीक है दोस्तों, बहुत बहुत धन्यवाद।